आज के इस खुदगर्ज दौर के अंदर भी ऐसे ऐसे लोग हैं, जो दूसरों के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, किसानों के लिए, उनके मन में इतनी पीड़ा है कि वो इतनी बड़ी सुप्रीम सेक्रिफाइस कर सकते हैं। जो पत्र लिखकर वो शहीद हुए, उस पत्र में उनका दर्द था, कि मुझसे किसानों का दर्द देखानी जारा, वो रोज सिंगु बॉर्डर पे आया करते थे, किसानों के लिए जैकेट, कंबन रोज लेके आया करते थे, और जब किसानों की वो पीड़ा उनके लिए असह अभी तक 20 से ज्यादा किसान इस आंदोलन में शहीद हो चुके हैं इस आंदोलन को भी 20 दिन हुए हैं तो लगबग रोज एक किसान इस आंदोलन में शहीद हो रहा है मैं केंद्र सरकार से पूछना चाहता हूँ कि और कितनी शहादत और और कितनी जान आप लोग लोगे उसके पहले कि आप इस देश के खिसानों की बात सुनोंगे अध्यक्ष मौदे अंग्रेजों के समय एक ऐसा ही आंदोलन हुआ था उन्निस सो साथ में उस आंदोलन का नाम था पगड़ी संभाल जटा पंजाब में आंदोलन हुआ था बिलकुल हूबहू ऐसा ही आंदोलन वो आंदोलन भी तीन कानूनों के खिलाफ था अंग्रेजों ने तीन कानून पास किये थे बारी दोआब एक्ट पंजाब लेंड कोलोनाईजेशन एक्ट पंजाब लेंड एलाइनेशन एक्ट और पंजाब के किसानों ने इसके खिलाफ आंदोलन किया था इतनी सम्ख्यां में लोग कठे हुए थे नौ महीने तक ये आंदोलन चला था अंग्रेजों के खिलाव तो एक तो ये केंदर सरकार ये ना समझ ले कि ये किसान आसानी से जाने वाले है उस आंदोलन की लीडर्शिप की थी भगत सिंग के पिताजी ने किशोरी सिंग्जी ने और भगत सिंग के चाचा ने अजीत सिंग्जी ने उन दोनों ने मिलके एक भारत माता निर्मान सोसाइटी बनाई थी उस सोसाइटी की लीडर्शिप के अंदर वो अंदोलन हुआ था इन तीनों कानुनों को खारिज करवाने के लिए उस वक्त भी अंग्रेज सरकार ने कहा था थोड़े अमेंडिमेंट कर देते हैं कई round of discussion हुए थे केंदर से अंग्रेज सरकार ने कहा कि इसमें थोड़े बदलाव कर देते हैं लेकिन किसान डटे हुए थे कि हमें तीनो कानून वापस करवाने हैं और अंत में अंग्रेजों ने तीनो कानून वापस लिये थे मैं सोच रहा था कि भगत सिंग ने क्या इसी बात के लिए कुर्बानी दी थी कि जब देश आजाद होगा तो अपनी सरकारों के खिलाफ भी इसी किसम से आंदूलन करने पड़ेंगे आजाद भारत के अंदर भी इतने लोगों को अपनी जान कुर्बान करनी पड़ेगी आज कितने किसान हमारे सिंगु बॉर्डर के उपर सुप्रीम सैक्रिफाइस दे रहे हैं किसान भगत सिंग बनके वहां पर बैठा हुआ है केंद्र सरकार कह रही है कि किसानों को कानून समझ नहीं कानूनों का फाइदा समझ नहीं आसा तो केंद्र सरकार में अपने सारे बड़े दिगज नेता जितने बड़े-बड़े इनके नेता है उनको उतारा है, कि समझाओ, और वो समझा रहे हैं, आज योगी आदित्यनाथ जी जो भारतिय जनता पार्टी के बहुत बड़े नेता है, उत्रपरदेश के मुख्यमंत्री है, वो तीवी में आरा खाश है, बरेली में 20 हजार किसानों की रैली उन्होंने की, उनको कहा गया हो ऐ तो फाइदे समझाओ, तो फाइदे समझाने लगे, गया है, मैं सुन रहता हूं, मुतभरता, तुम्हारी जमीन नि जाएगी, यह फाइदा है क्या, वो तो थी अभी तक, अब जाएगी नहीं मतलब, यह क्या फाइदा है, तुम्हारी मंडी बंद नि नियोगी, यह जमीन नी जाएगी तुम्हारा ये अरे भरिया ये तो था ही हमारे पास फाइदा क्या है तो इन से किसी से पूछ लो ये भी इतने सारे बैठे हैं किसी से पूछ लो किसी भाजबा वाले से कि फाइदा क्या है वो बता रहे हैं कि आ रहे हैं उस पर फाइदा और नुक्सान द तो इन से किसी से पूछो भाजबावाले से फाइदा क्या है तो सारे जनों को एक लाइन रटा रखी है किसान अब अपनी फसल पूरे देश में कहीं भी बेज सकता है यह कहते हैं न यह तो मेरे को बोलने दीजिए मैंने आप लोगों जब बोल रहे थे मैं चुक चुक सुन रहा था मैं आज धान का MSP 1880 है उत्तर परदेश और बिहार में ये 900 हजार रुपे में बिकराए मेरे को बता दो कि पूरे देश में मेरा बिहार और उत्तर परदेश का किसान कहां ये फसल बेच के आए कि इसको MSP से सिज्जाद अदान जाए हवा में बात करने से क्या फाइद है कहीं भी बेच लो कहीं भी बेच लो और एक कहां बेच लें बताओ तो सही अब हमारे देश का किसान पूरे देश में कहीं भी बेच सकता है वो देश का किसान कहीं भी नहीं बेचेगा उनको भी पता है कि कौन बेचेगा उनसे पंजाब में खरी देगा उत्तर परदेश में उनसे आठ सो रुपे में बेच के वही बड़े बड़े पुझी पती इतनी महगाई कर देंगे कि वो पूरे देश के अंदर इसको महगा बेचेंगे ये किसानों के बेचने के लिए कानूनी बनाया गया तो कहा जा रहा है कि किसानों को घ्रमित किया जा रहा है किसानों को भ्रमित नहीं किया जा रहा भाजपाईयों को भ्रमित किया जा रहा है सारे भाजपाईयों को अफीम खिला दिया है और अफीम खिला के कह दिया यह रट के बस यहीं बोलो मैंने आज पूरा भाशन सुना योगिया दित्यनाथ जी का, उनको भी नहीं पता इसका क्या फाइदा है, वो पूरे भाशन में वो भाशन था इसी बात के लिए, कि किसानों को बताना है कि इसका क्या फाइदा है, आज सुप्रीम कोट में केस था, कल भी था, हमारे वकीर ने सुप्रीम कोट में खड़े हो के का कि किसानों की मांगे जाए जाएं, किसानों की मांगे मानी जानी चाहिए, केस इसलिए था कि दिल्ली के बौर्डर के उपर किसान बैठे हैं, इसलिए ट्रैफिक की दिक्कत हो रही है, हमारे वकीर ने खड़े हो के का जी, इसके लिए के केंदर सरकारे भूंते में इनकी मांग माल ले धरना उख जाएगे धरना क्यों नहीं उढ़ा धरना इसलिए नहीं उढ़ा केंदर सरकार नहीं करने दरी तो केंदर सरकार वक्का वकील बोलता है कि यह दिल्ली सरकार तो का वकील तो किसानों का वकील बनके बना हुआ है मैं केंदर सरकार वाले को कहना चाहता हूँ तुम भी किसानों के वकील बनो तुम भी किसानों का काम किस के लिए करो किसान इस देश का निर्माता है और अगर किसानों की वकालत नहीं करोगे तो किस की वकालत करोगे दलालों की वकालत करोगे एक कई लोग मुद्दा उठा रहे थे कि करोना काल में ओर्डिनेंस क्यों पास किया गया ऐसी क्या जम्दबाजी थी अभी ये कानून शायद सक्तर साल के भारत के इकिहास में पहली बार हुआ होगा कि राज्यसभा के अंदर बिना वोटिंग के वहां पे रज्यसभा अध्यक्ष ने पास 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 करके पास कर दिया जबकि पूरा हूस चिला रहा था जैसे आप यहां बैठे हैं कई बार हूस चिलाता है आपने तो कभी बिना वोटिंग के कोई कानून पास नहीं किया अगर हाउस चलाता है आप दस में के लिए जन्ग कर देते हो फिर दुबारा बैठते हैं फिर हाउस ओर्डर में आ जाता है फिर वोटिंग कराते हैं पहली बार ऐसा हो रहा है कि बिना वोटिंग के अंदर तीन कानून बस पास पास कर दिया जक्षने और पास हो गए कोई वो कितना पैसा खर्च होता है चुनाओं के अंदर कितना पैसा खर्च होता है ये कानून किसानों के लिए नहीं बनाए गए ये कानून भारते जन्ता पार्टी के चुनाओं की फंडिंग कराने के लिए बनाए गए इसको ये देश जितनी जल्दी समझ ले किसान तो समझ गए बाकी देश भी जितनी जन्ती समझ ले उतना अच्छा होगा तो अध्यक्ष महोदे मैं इसका समर्थन करता हूँ और ये तीन कानूने ये तीनों कानूनों को मैं सदन के साथ ये तीनों कानूनों को फाड़ते वे मुझे बेहत दर्द हो रहा है मेरा बिलकुल मकसद नहीं था इसे फाड़ने का लेकिन आज जब मेरे देश का किसान सड़कों के उपर दो डिगरी टेंपरीचर के अंदर सड़कों पे सो रहा है और वो तकलीफ में है तो मैं अपने देश के किसान और अपने देश के जवान के साथ गद्दारी नहीं कर सकता मैं भी पहज़े इस देश का नागरिक हूँ मुख्यमंतरी बाद में हूँ तो आज इन तीनों कानूनों को ये विधान सभा खारिज करती है और केंदर सरकार से अपील करती है कि किसानों की बात मानते हुए अंग्रेजों से बत्तर मत बनो अंग्रेजों ने नौ महीने में कानून वापस ले ले थे आप कम से कम आजादी की इतनी तो इज़्जत रख लो कि वीज दिन के बाद इनकानून का वापस ले सदन